मारली अपनी लाट्डी बच्ची में अपने हुथानों मार के अपने अपनों मार रहे हैं गोलू तु पहलना भी गल्ती किती अपनी प्यांता साल देखे सुना आपने ये एक बालिया बयान है आरूपी मल्कीज सिंग का जिन्होंने खुद ही अपनी तीन साल की मासूम बेटी की गला दबा कर हत्या कर दी जिस बेटी को लाड़ प्यार से पाला था जिस बेटी की केलकारियों से घर में खुश्यों की लहर दोर पढ़ती थी आज उसी बेटी की हत्या एक बाप ने की है दरसल तिलक नगर के रहने वाले मलकीत सिंग ने पांच साल पहले अपने शादी शुदा जिन्दगी की शुरुआत की थी शादी के बाद दोनों पती पत्नी निहाल विहार में किराय के मकान में शिफ्ट हो गए दोनों की खुशाल जिन्दगी में एक मासूम बच्ची की एंट्री होती है लेकिन कुछ ही दिनों के बाद आर्थिक वजहों से दोनों के बीच बारिवारिक छगड़े शुरू हो जाते हैं मलकीत को शक्त था कि उसकी पतनी का किसी और के साथ हवैद संबंध है और इसी वजह से उसने दिल दहला देने वाली इस वारदात को अंजाम दिया जिस किसी ने भी इस वारदात के बारे में सुना उसके पैरों तले से जमीन खिसक गई बच्ची की हत्या के बाद आरोपी मलकीत सिंग शब के पास ही बैठा रहा और मुबाइल वीडियो शूट कर जुर्म का एकबाल भी किया वारदात के बाद मलकीत ने खुदकुशी की भी कोशिश की उठे हैं तो वो बार बैठके रो रही थी मेरे लड़की को देखो क्या हुआ क्या हुआ अब जाके देखा तो वो खतम थी और वोशन मशीन के ओपर डाली वी थी उसके हाथ बांदे हुए थे प्यार बांदे हुए थे तो पदाने उन्होंने गलाद बागे करी इसकी क्या करा रही है वह जानते हैं वह लड़का खुद ही कही जा रहा था मैंने मारी है मैंने और मैंने क्या किया शुद्र कुछ लड़की ऊठा रहा और गर का खर्च उसकी पत्नी चलाती थी इन्हीं वज़ों से दोनों की बीच अकसर ठगड़े होते थी उधर इस वारदात के बाद पुलिस ने मामला दर्जकर आरोपी मलकीत को गिरफतार कर लिया है पुलिस इस पूरे मामले की तफ्तीश में जुटी है